10 days replacement का क्या मतलब होता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। 10 days replacement का मतलब होता है कि 10 दिन में बदला जा सकता है, यानी कि ऑनलाइन कोई भी आप प्रोडक्ट खरीदते हैं तो उसमें अगर वहाँ पर ये लिखा हुआ है 10 days replacement, तो इसका मतलब है कि 10 दिन में आपका प्रोडक्ट बदला जा सकता है अगर उसमें कोई दिक्कत आती है या आपको ख़राब प्रोडक्ट मिलता है उस केस में। लेकिन इसमें रिटर्न भी लिखा हुआ है, यानी कि 10 days replacement और रिटर्न लिखा है, तो इसका मतलब होता है कि उसे आप रिप्लेस भी कर सकते हैं, यानी कि चाहें तो दूसरा प्रोडक्ट भी ले सकते हैं, नहीं तो वापस करके आप अपने पैसे भी ले सकते हैं अगर रिटर्न लिखा हुआ है तो। तो रिटर्न का मतलब कि वापस करना और रिप्लेसमेंट मतलब कि बदल लेना।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।